भैस चल लिए थी उस सीख बोलता आपको मानने का तो जटका से मारो फिनिश एक जटके में जानवर मर गया आप तरपा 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 ते क्यूं मारते तो अपना मुस्वनमान भाई जो उसके जहन से उसने जवाब दिया उसने कहा कि आप लोग बुजदिले आप लोग सही जवाब इस्लाम में हम जबा करते हैं उसकी वज़े ये है कई कई शरायत हैं कि जूरी टेव होना चाहिए जल्दी से करना चाहिए एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने जबा नहीं करना चाहिए कई चीज़े हैं सबसे एह में कि जब हम जबा करते हैं तो आप त्रो जब हम जबा करते हैं विंड पाइप और ये गले को काटते हैं along with the vessels of the neck heart pump कर रहा है blood दिल अभी तक चलता है और खून भे जाता है अगर हम reed के हटी spinal cord को damage करेंगे तो जो nerve जो दिल को जा रही है वो damage हो सकती है देखें इंगरी kardia kardish दिल बंदो सकता है जब दिल बंदो जाएगा तो सारा खून जिसम में रहेगा तो एक जरूरी चीज़े का जब हम जबा करते हैं तो यह जो wind pipe को काटते है जोट को काटते है वेसु काटते है और दिल अभी तक के खून को pump कर रहा है भार हमारा main मकसद है कि खून जानवर के जिसम से भार जाए आज science यह कहती है कि खून is a good medium of germ the bacteria खून के अंदर जरासिम रहते हैं टॉक्सिन रहते हैं बहुते बिमारिया रहते हैं तो हम scientifically इस खून को बहने देते हैं और लोग को गलत असवर है कि जब जबा होता है जो जानवर तरप तरप के मरता है हाला कि जब जबा होता है तो जो खून का वेसल जो दिमाग के उस भाग को पोच्छता है जिससे दर्द का अहसास होता है वो बंद हो जाता है तो जानवर सुकून से मरता है उसको दर्द का अहसास नहीं होता है कि खून जो दिमाग के इससे पे जा रहा है जिससे दर्द का अहसास होता है वो बंद हो जाता है मैं यह जानता हूँ कि जानवर तरब तरब के मरता है उस तरबता है दर्थ के वज़े से ने क्योंकि खून कम होने के वज़े से scientifically muscles contract and relax खून कम होने के वज़े से वो muscle contract करता है और relax करते इसलिए जानवर तरबता है दर्थ से नहीं हाला के जटके में कई बार जानवर दो तीन चार घंटे बाद मरता है और बो दर्थ के साथ मरता है तो इस्लामिक तरीका स्वाटरिंग का एकदम सही तरीका